तो हाय एवरीवन, तो आज हम लोग देखेंगे फास्ट कूल एसी का fast cool AC heavy duty air condition, amazing features inside, powerful, faster cooling outside. तो इसके अंदर पावर फीचर्स जो है, अमेजिंग फीचर्स इसके अंदर है और पावरफुल ये है और फास्ट कूल करने में आपको आउटसाइड में रूम के अंदर आपको काफ़ी ज़्यादा जल्दी ठंडा के अंदर लगा है ट्विन रोटरी एच डी कंप्रेसर जो कूलिंग इवन एट 58 सेल्सियस। तो इसके अंदर जो कंप्रेसर लगा है उसके अंदर जो कंप्रेस करने का क्षमता होता है वो दो है, इसलिए इसका नाम है ट्विन रोटरी एच डी कंप्रेसर। और ये H D means heavy duty compressor अपने आप को बोल रही है। इसके अंदर variable velocity twin rotary heavy duty compressor लगा है जो आपको 58 सेल्सियस तक आपको कूलिंग प्रोवाइड करता रहेगा। सेकंड जो फीचर्स है इसके अंदर वो एआई है। AI means artificial intelligent power by air, smart cooling delivered. तो हमेशा ये ऑटोमेटिक इसके अंदर एक दिमाग डाला गया है जिससे ये ऑटोमेटिक वो रूम के टेम्परेचर को ऑप्टिमाइज करके सेंस करके और बाहर के टेम्परेचर को ऑप्टिमाइज करके सेंस करके ये आपको कूलिंग प्रोवाइड देगा जितना भी आपको ज़रूरत। तो अभी बार बार टेम्परेचर सेट करने का ज़रूरत नहीं, बस एसी ऑन कीजिए और जो भी सेटिंग करना है वो एसी खुद कर लेगी। नेक्स्ट जो फीचर्स इसके अंदर आपको मिलता है डुअल गोल्ड फिन्स, तो इम्प्रूव कूलिंग एफिशिएंसी। तो इसके अंदर जो डुअल गोल्ड फिन्स है, जनरली हम लोग के सारे एसी में जो भी एसी होता है वो आपको वन साइडेड कोटिंग ही देते हैं, फिन्स पर कोटिंग देते हैं सिर्फ इंडोर में कूलिंग के लिए। बट मेनली कूलिंग होता है वो कंडेंसर के थ्रू ही होता है। गैस जितना जल्दी ठंडा होता है उतना जल्दी आपको रूम के अंदर कूलिंग मिलना स्टार्ट होता है। तो आईएफबी ने ये दिमाग लगाया है कि सबसे पहले दोनों साइड आपको कूलिंग देता है जिससे आपको काफ़ी अच्छा बेहतरीन कूलिंग मिल सके और जल्दी कूलिंग मिल सके। Long throw air cold air calculation LTCC, तो ये लंबे रूम कितना भी लंबा हो आपको पावरफुल एरोडायनामिक ब्लोअर इसके अंदर लगा है जो 360 में कूलिंग को प्रोवाइड करता है। तो लंबा जितना भी रूम है वो कूलिंग आपको हर कोने तक और हर वे में आपको देता रहेगा, कितना भी लंबा रूम। नेक्स्ट अगर बात करते हैं गैस की, तो इसके अंदर जो रेफ्रिजरेंट डाला गया है, गैस जो डाला गया है आर थर्टी टू गैस है। जो आर पहले जो गैस आता था वो आर चार सौ दस था, तो बहुत सारे एसी में वो हमारे इको फ्रेंडली नहीं हुआ करता था। तो आर थर्टी टू एक तो बहुत ही अच्छा परफॉर्म भी करता है और साथ में इको फ्रेंडली भी है।
और साथ में हाईली एफिशिएंसी रेफ्रिजरेंट है जो कंप्रेसर को काफ़ी अच्छा बूस्ट देता है और जल्दी कूलिंग प्रोवाइड करता है। नेक्स्ट अगर बात करेंगे यूनिक फीचर्स में तो इसके अंदर आपको एट इन वन मिलता है। एट इन वन का मतलब कि ये आठ अलग अलग मोड में यूज कर सकते हैं। भले ही आपने डेढ़ टन का एसी लिया बट उसको आप एक टन में भी और हाफ टन में भी चला सकते हैं। लाइक सुपर में अगर आप चलाते हैं तो 115 परसेंट कैपेसिटी के साथ चलेगा। तो अमेजिंग फीचर्स की एक और इसके अंदर बहुत अच्छा फीचर्स मिलता है जो एट इन वन है। तो जैसे कि कोई भी एसी हम लोग परचेज करते हैं तो अगर डेढ़ टन का एसी तो आपको घबराने की बात नहीं है कि आप उसको पावर कंजप्शन ज़्यादा लेगी या बहुत ज़्यादा लेगी, तो आप उसी एसी को आप एट परसेंट में डेढ़ टन में भी यूज़ कर सकते हैं और उसी एसी को आप पे हाफ टन में भी यूज़ कर सकते हैं। तो जैसे आप सिंबल में देख रहे होंगे सुपर दिख रहा होगा, तो उसमें आप ज़्यादा डेढ़ टन का एसी है तो पौने दो टन तक one point hundred percent C one में हंड्रेड परसेंट में चला सकते हैं, सी टू में एटी फाइव परसेंट चला सकते हैं, सी थ्री में एटी परसेंट चला सकते हैं, सी फोर में सेवेंटी फाइव परसेंट और सी फाइव में सेवेंटी परसेंट और सी सिक्स में आप एटी आई में डाल सकते हैं। इको बटन एक अलग से मिलता है जिसके अंदर आपको इको मोड में आप चला सकते हैं, जिससे काफ़ी ज़्यादा पावर कंजप्शन कम हो। तो ये आठ अलग अलग फीचर्स के थ्रू आप आठ अलग अलग मोड में चला सकते हैं। एज पर आपके रूम के अंदर दो लोग हैं तो दो लोग के हिसाब से चलाइए। आपके रूम में अगर कुछ लोग ज़्यादा हैं, पाँच छः लोग हैं, आठ लोग हैं, तो आप उसको डे टन में चलाइए। अगर बहुत जब पार्टी मोड में है, आपके रूम में बहुत दस या बारह लोग हैं, तो आप सुपर मोड में भी चला सकते हैं, जो ये वही एक सौ पंद्रह परसेंट तक भी काम कर सकते। बाद जो हमारा एसी है वो आपको स्मार्ट एसी मिलता है, तो इसके अंदर वाईफाई इनबिल्ड होता है और कुछ मॉडल्स में वाईफाई आप अलग से मॉडल में लगा सकते हैं, कंफर्टेबल भी है। कि वही एसी को आप दो साल के बाद भी स्मार्ट एसी बना सकते हो, वही एसी को आप अभी भी स्मार्ट एसी बना तो मोबाइल से कनेक्ट करके चला सकते हैं। अगर आपके घर में राउटर है, आप इसको कहीं से भी ऑल ओवर इंडिया से घर के अंदर नेट होना चाहिए, मोबाइल में नेट होना चाहिए, और कहीं से भी आप इसको ऑर्डर दे सकते हो वॉइस कमांड के थ्रू या आप मोबाइल ऐप्स के through. Plus auto geo sensible technology है कि जैसे आप एक किलोमीटर या दो किलोमीटर में आप जियो टैगिंग करके रखते हैं तो ऑटोमेटिक वो एसी चालू हो जाएगा आपके घर पहुंचने से पहले। नेक्स्ट बात करते हैं फोर वे ऑटो कूलिंग का। तो फोर वे ऑटो कूलिंग ये इसके अंदर जो स्विम है left right and up and down है, दोनों चारों तरफ ये हवा को देता है। जैसे आप कोई भी दीवार आपका लेफ्ट साइड है, राइट साइड है, आपने चेयर लेफ्ट साइड लगा के रखा है, राइट साइड लगा के रखा है, तो वो कोई भी घबराने की बात नहीं है। फोर वे कूलिंग है, वो चारों तरफ हवा को इक्वली डिस्ट्रीब्यूट करेगा, हॉरिजॉन्टली एंड वर्टिकल। नेक्स्ट बात करते हैं कि अंदर फिल्ट्रेशन का। तो ये एक मेजर जो चीज़ होता है हमारे आज की दुनिया में जो पॉल्यूटेड एयर है, तो IFB ने ये भी ख्याल रखा है कि आपके घर के अंदर सात तरह से वो हवा को फिल्टराइज करता है, like a dust filter, zero point three filter, Antibacterial filter, vitamin filter, तो काफ़ी सेवन सात तरीके से एयर ट्रीट करता है, जिससे आप क्लीनिंग हवा में सा, सांस ले सके और कोई तरह का बदबू या कोई तरह का एब्सेंस ना रहे आपके रूम के अंदर, बदबू वगैरह ना रहे आपके रूम के अंदर। तो आईएफबी ने इसका भी ख्याल। एरोगोनॉमिक रिमोट, रिमोट काफ़ी फंकी है और काफ़ी दिखने में अच्छा है, जिसमें आप देख सकते हैं कि 24 सेल्सियस बड़ा डिस्प्ले के साथ साथ पूरा आइकन के साथ wifi control, mode, swim plus battery life तक इसके अंदर आपको दिखाता है, जो आप डिफरेंट डिफरेंट बटन से और डिफरेंट डिफरेंट मोड से आप यूज कर। बात करते हैं स्टार रेटिंग का, तो आईएफबी का AC three star, four star, five star के अंदर मिलता है। तो आपको जो भी आप अगर लेना चाहते हैं अपने बजट के अनुसार आप ले सकते हैं। इसका सबसे बड़ा चीज़ है ये टोल फ्री नंबर जो होता है इसका, वो ट्वेंटी फोर इंटू सेवन होता है, वो चौबीसों घंटा सातों दिन लगता है। तो आपको सर्विस सपोर्ट के लिए इधर उधर जाने की जरूरत नहीं, आप तुरंत अपने मोबाइल से ही कॉल लगा सकते हैं। ढाई हज़ार से ज़्यादा सिटीज़ में नेशन वाइज में ये सपोर्ट देती हैं और कोई भी मेरे हिसाब से पूरा ऑल ओवर इंडिया में सब जगह अच्छा सपोर्ट मिलता है आईएफबी का। नेक्स्ट बात करते हैं, अगर आपके पास कुछ एक्सचेंज है, कुछ पुराना एसी है, तो ये हमेशा एक्सचेंज ऑफर भी देता रहता है, तो आप कांटेक्ट कर सकते हैं अपने नियरेस्ट ब्रांच में या नियरेस्ट दुकान में जहां आईएफबी का एसी अवेलेबल है। और इसके साथ ही जो स्मार्ट फीचर्स था, तो स्मार्ट फीचर्स के साथ ये एक और बहुत अच्छा उम्दा फीचर्स देती है, जो माई आईएफबी ऐप से आप कहीं से भी उसको कनेक्ट कर सकते हैं। कोई आपको सर्विस बुक करवा सकते हैं, एप्लीकेशन बुक करवा सकते हैं, या आप किसी चीज़ को खरीदना चाहते हैं आईएफबी का प्रोडक्ट तो आप खरीद सकते हैं। नेक्स्ट बात करते हैं एक बहुत इंपॉर्टेंट फीचर्स की, नैनोटेक कोटिंग इवेपोरेटर ट्यूब। तो इसके अंदर जो आप देख रहे हैं, इसके अंदर बहुत ही अच्छा एक फीचर्स है जो गैस को लीक होने नहीं देता। आप कोई भी एसी देखते हैं तो क्या होता है, सामने डस्ट कवर या बहुत सारा कवरेज थिंग्स को बचाने के लिए लगा होता है, बट साइड में कुछ नहीं होता है। तो आईएफबी ने वो दे रहे हैं जिससे गैस वगैरह लीक ना हो और डस्ट वगैरह इस पर चिपके नहीं कि आपका एसी के अंदर कोई प्रॉब्लम आए। नेक्स्ट बात करते हैं तो ये हंड्रेड परसेंट कॉपर का ट्यूब देती है, इनर ग्रुप ट्यूब देती है, जो लॉन्ग लास्टिंग और फास्टर कूलिंग में मदद करती है। नेक्स्ट बात करते हैं तो एयर कूल्ड पीसीबी देती है, जो इसका आउटडोर के अंदर जो पीसीबी लगा होता है वो काफ़ी ठंडा रहता है हवा के कारण, जिससे आपका एसी काफ़ी लंबे हाईली टेम्परेचर में भी ट्रिप ना हो और लंबे समय तक कूलिंग प्रोवाइड देता रहे। पीसीबी इसका कंटिन्यूसली कंटिन्यू फंक्शन करता रहे। ऑटोमोटिव वेदर प्रूफ कोटिंग देती है इसके अंदर। तो ऑटोमोटिव तो इसके अंदर आउटडोर पर जो पेंट होता है वो जो फोर व्हीलर में पेंट यूज किया जाता है बेसिकली उस वो पेंट इसके ऊपर देती है, तो कभी लॉन्ग लास्टिंग है, रस्ट लगने का कोई चांसेस नहीं होता है। तो सबसे अच्छा पेंट माना जाता है जो फोर व्हीलर्स पे यूज होता है। आपने देखा होगा फोर व्हीलर्स हमेशा रोड पे खड़े होते हैं, उसका कलर डिस्कलर नहीं होता है। तो वैसे ही आप पे आउटडोर IFB का आउटडोर है वो कलर डिस्कलर नहीं होगा और उस पर रस्टिंग की प्रॉब्लम कभी नहीं आएगी। तो सेफ्टी फीचर्स का तो फायर प्रूफ ECB देती है। ECB का फुल फॉर्म है इलेक्ट्रॉनिक कंट्रोल बॉक्स। तो जो PCB या जो इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट होते हैं जो इंडोर के अंदर लगे होते हैं वो एक ही फायर है जिससे अगर कोई शॉर्ट सर्किट भी होता है तो वो आग फैल ना सके। तो ये सबसे अच्छा चीज़ है, सेफ्टी रखता है, फायर से सेफ रखता है, बहुत ही अच्छी टेक्नोलॉजी है इसके अंदर। नेक्स्ट अगर बात करते हैं तो लीकेज डिटेक्टर, अगर गैस का इसे लीकेज हो रहा है तो आपको इंडिकेट करेगा E4 से, तो ये भी एक सेफ्टी फीचर्स है IFB का। आउटडोर स्टैंड का तो IFB आउटडोर स्टैंड भी आपको प्रोवाइड करते हैं, साथ में उस पर जो स्टेनलेस स्टील बोल्ट होता है, बोल्ट जो होता है जनरली सर्विस सेंटर से वो आयरन का बोल्ट होता है, उसी के कारण मैक्सिमम AC के अंदर जंग आता है। तो IFB आपको दे रही है स्टेनलेस स्टील बोल्ट, साथ में आउटडोर पे जो पेंट है वो भी आउटडोर स्टैंड पर भी सेम पेंट करके दे रही है।